तो गाइज़ वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट का क्विक अपडेट दे देती हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास है Vayam Ayurveda का कुमकुमादी Night serum. तो गाइज़ इस सीरम में सबसे अच्छी बात यह है कि इनका जो चीज़ें होती हैं वो हंड्रेड परसेंट प्योर होती हैं। साथ ही साथ इसमें सेफ्रॉन है, मंजीठा एंड टर्मरिक है, जो स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सेल्फ लाइफ की बात करूँ तो तीन साल इनकी सेल्फ लाइफ मिल जाएगी और अभी आप अगर इसको परचेस करते हो तो थर्टी फाइव परसेंट इसका डिस्काउंट चल रहा है, आप वहाँ से इसको बाई कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आप कोई भी नाइट सीरम नहीं यूज़ करते हैं तो आपको एक नाइट सीरम यूज़ करना चाहिए, क्योंकि सीरम जो है एंटी एजिंग होता है, स्किन को टाइट रखने में काम करता है, साथ ही स्किन पर ग्लो बनाए रखता है। तो यहाँ पे यूज़ करके दिखा देती हूँ, बहुत ही लाइट वेट फार्मूला है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से चेक कर लीजिएगा। तो गाइस आज के वीडियो में मैंने अभी तक के जितने भी diy की है उनके जो बचे कटे पुराने कपड़े हैं उनका मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ पे छोटे छोटे पीस मैंने बचा के रखे हैं, जो पैंट्स के हैं, कुछ शर्ट के हैं, कुछ मेरी कुर्तियाँ हैं। इन्हीं में से मैं आ, कुछ कपड़े निकालूंगी। तो ये देखिए ये कुर्ती थी जो जल गई थी, तो इसका भी मैंने इस्तेमाल किया था बीच में किसी diy में। तो इसका जो बचा हुआ पार्ट है आज उसका मैं इस्तेमाल करूँगी। तो इस तरह से छोटे छोटे कतरन का आज आप इस्तेमाल करके बहुत ही काम की चीज़ बना सकते हो। तो यहाँ पर उन छोटे छोटे पीसेस में से हमने स्क्वायर पीसेस निकाले हैं। तो इनका मैं मेज़रमेंट बता देती हूँ आपको कि कितना मैंने कट किया हुआ है। तो साढ़े तीन इंच मैंने यहाँ पे लंबाई ली है और साढ़े तीन इंच की चौड़ाई लेकर के एक स्क्वायर निकालना है। तो इस तरह से आप इस पर साढ़े तीन इंच लंबाई और साढ़े तीन इंच चौड़ाई निकाल लीजिएगा। और इसी तरह से जितने भी आपके पास एक्स्ट्रा कपड़े हैं उनके अलग-अलग कलर्स के इस तरह के पीसेस आप काट करके निकाल लीजिए, तो ये काम आने वाले हैं। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ बकरम, क्योंकि मेरे पास ख़त्म हो गया है चावल का जो पैकेट आता है वो, तो यहाँ मैं बकरम यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास चावल का पैकेट है तो उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और रैंडमली यहाँ पर आप जो स्क्वायर्स आपने काटे हैं उनको इस तरह से सेट कर दीजिए। मैं एक रो में जो है फोर स्क्वायर सेट कर रही हूँ, तो इस तरह से आप समझ जाइएगा। देखिए मैंने फोर ये ऊपर से फोर किया है और तीन लाइंस मैंने इसमें बनाई हैं। इस तरह से आप सेट कर लीजिए इनको और इनको अब सिलाइयाँ लगाएंगे हम। तो गाइस यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से सिलाइयाँ लगा ली हैं, सारे पीसेस में लगाई हैं, चाहो तो कहीं लगा लो कहीं छोड़ दो। तो इसी तरह से एक सेट और तैयार करना है और यहाँ पे भी मैंने उसी तरीके से स्क्वायर सेट किए थे और सिलाइयाँ लगा ली हैं। अब क्या करना है कि हमें पतली कपड़े की इस तरह की पट्टी बनानी है जिनके रॉ एजेस हमें अंदर कर देने हैं और इनको हम यहाँ पे जो हमारे जोड़ हैं वो सारे जॉइंट्स में इस तरह से इन पर सिलाइयाँ लगाएंगे पट्टी को रखते हुए। तो इधर भी लगानी है और सीधी सीधी भी लगानी है। तो ये चार इधर लगेंगी और तीन जो है बीच में लगेंगी, दो बीच में लगेंगी, इस तरह से लगा लेनी है।
तो गाइज़ ये देखिए मैंने ये पट्टियाँ लगा ली हैं और इस तरह से कुछ ये दिखेंगी। ये देखिए करीब से मैं दिखा दे रही हूँ आपको। और पट्टियों पे मैंने दो सिलाइयाँ लगाई हैं ताकि अच्छे से वो परफेक्टली बैठ जाए। देखिए दो सिलाइयाँ मैंने लगाई हैं, तो आप भी चाहो तो दो सिलाइयाँ लगाइए ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। तो इस तरह से दोनों जो शर्ट हमारे हैं वो दोनों तैयार कर लेने हैं। ये कंप्लीट हो गया है। अब इसको तो इसके साथ अब हम इसमें यहाँ पे मैंने जीन्स ले रखी है, जो पुरानी जीन्स थी उसमें से मैंने कट किया है। तो नीचे से मैं इसको और थोड़ा कट करके और थोड़ा पतली पीस हमें निकालनी है, तो इसमें से मैं कट कर लेती हूँ जितना चाहिए। तो गाइज़ ये देखिए मैंने यहाँ पे दो पीसेस जीन्स की निकाली हैं और इसकी चौड़ाई जो है इसी के बराबर है और जो लंबाई है वो मैं बता देती हूँ। सॉरी, लंबाई इसी के बराबर है, चौड़ाई मैं बता देती हूँ। यहाँ पे चौड़ाई भी एक स्क्वायर के बराबर है, साढ़े तीन इंच की चौड़ाई मैंने रखी है। आप चाहो तो ज़्यादा रख सकते हो। और इसको करना है कि इसको यहाँ पे रख देना है और इस तरह से एक स्टिचिंग यहाँ पे लगानी है पूरा खड़े, इसमें इसको ज्वाइन कर देना है और दूसरा वाला जो है पीछे वाले पल्ले में लगाना है और उसको भी इसी तरह से ज्वाइन कर देना है। तो ये सिलाइयाँ लगा लेते हैं झटपट। तो और गाइस ये देखिए ये दोनों सिलाइयाँ मैंने लगा ली हैं और एक सिलाई इधर से मैंने लगाई थी जब इसको ज्वाइन किया था, उसके बाद से एक ऊपर से मैंने लगाई है मैंने यहाँ पे। और एक्स्ट्रा जो पीसेस साइड्स में निकल गए हैं उनको हम कट करके निकाल देंगे। ये देखिए ये दोनों पीसेस बन के इस तरह से रेडी हो गए हैं। तो गाइज़ ये देखिए ये दोनों पीसेस करने के बाद हम इन दोनों को इस तरह से उल्टा कर देंगे और इसको एक बराबर करते हुए इसमें तीन तरफ सिलाइयाँ लगा देंगे। तो तीन तरफ सिलाइयाँ लगा लेते हैं इसको। यहाँ पे मैंने अलग से एक पीस कपड़ा अलग से ले रखा है और वो कपड़े की लंबाई चौड़ाई जो है इसी के बराबर होगी जो हमने यहाँ पे ज्वाइंट करके रखा हुआ है। और इसके साथ ही मैं यहाँ पे एक पॉकेट का भी कट करके मैंने कपड़ा रखा हुआ है। ये देखिए एक छोटा पीस भी लिया है। इसको यहाँ पे हम बीचों बीच में एकदम फिक्स करेंगे, इसकी चारों तरफ सिलाई करेंगे और जब सिलाई करेंगे तो साइड्स के जो रॉ एजेस हैं उनको मोड़ देंगे और बीचों बीच में इसको रख करके तीन तरफ सिलाई लगाएंगे इसकी हम। ये पॉकेट बनाएंगे एक हम। तो गाइज़ ये देखिए यहाँ पर जो है मैंने इस पर सिलाइयाँ लगा दी हैं और इस तरह से ये पॉकेट बन गई है। और जैसे मैंने कहा था कि इसकी साइड्स के एजेस को मोड़ना है तो वो मोड़ दिया है मैंने। अभी इसी के बराबर एक कपड़ा और लेना है और इस तरह से ऊपर रख करके हमें इसकी भी तीन तरफ सिलाइयाँ लगानी है। तो ये एक, दो और एक तीन, तीन तरफ इस तरह से सिलाइयाँ लगा लीजिए और इसको कंप्लीट कर लेंगे हम।
तो गाइज़ ये देखिए, ये इसको इसी तरह से उल्टा ही रखना है। मैंने इसकी सिलाई लगा दी है और ये पॉकेट हमारी अंदर की तरफ है, तो ध्यान रखिएगा इसी तरह से इसको रखना है। और इसी तरह से इसको हमने जो बेस बनाया है कपड़ों का उसके अंदर हम इन कर देंगे। ये देखिए, और हाथ से पूरा कॉर्नर तक सेट कर लीजिए, जहाँ तक आपके कॉर्नर्स हैं दोनों को एक साथ मिला के सेट कर लेना है हमें। और ये देखिए, ये सेट कर लिया है मैंने। और ये जो माउथ एरिया है दोनों का पकड़ लीजिए आप। यहाँ पे हमारी अब पॉकेट जो है ऊपर आएगी। इस तरह से माउथ एरिया के दोनों को मिलाते हुए हम एक सिलाई पूरे में इसमें लगा देंगे। तो गाइज़ ये देखिए, यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी है और ये अंदर हो गया है। थोड़ा-थोड़ा साइड में मैंने खोल रखा है तो उसको, उसको थोड़ा सा छोड़ देना है साइड्स में। और यहाँ पे मैंने जीन्स का कपड़ा काट रखा है अगेन मैंने, और ये तीन इंच का करीबन लिया है मैंने। तो यहाँ पे रख करके इसको इस तरह से सिलाई लगानी है, एक इधर और एक इधर, दोनों साइड्स में हमें सिलाइयाँ लगानी है। तो सिलाई लगाने से पहले इसका जो जीन्स वाला माउथ एरिया है उसको आप मोड़ लीजिएगा स्टार्टिंग वाला। और गाइज़ ये देखिए, ये कंप्लीट हो गया है। इसके अंदर मैंने इसको फिक्स कर दिया है और ये कुछ इस तरह से आपको दिखेगा बनने के बाद। बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है ये। अब इसके हैंडल की बारी है, तो बस लास्ट काम रह गया हैंडल का। तो हैंडल के लिए यहाँ पे मैंने यही पिंक वाला शेड ले रखा है, कोई भी एक शेड इसमें से आप ले सकते हो। और स्टार्टिंग का जो कपड़ा है उसको मोड़ देना है इसे, और फिर एक चौड़ी पट्टी हमें रॉ एजेस को अंदर करते हुए एक चौड़ी पट्टी को मेंटेन करना है इस तरह से। तो एक सिलाई इधर लगेगी और एक सिलाई पूरी इधर भी लगेगी और बीच में करीबन दो सिलाइयाँ लगा लीजिए आप। और इस तरह से चौड़ी पट्टी मैंने तैयार कर ली। ये देखिए, स्टार्टिंग भी इसका सिला हुआ है, एंड भी इसका सिला हुआ है। अब यहाँ पे लेना है हमें इस तरह की पाइप, जो वाटर पाइप आती है प्लास्टिक रबर वाली, आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप गैस पाइप यूज़ कर सकते हैं। दोनों चीज़ों आपके ऑप्शनल है, पुरानी कोई भी हो तो आप उसका इस्तेमाल कर लीजिए। यहाँ पतली तीली मैंने ले रखी है और उस तीली को हल्का सा इसमें इन करेंगे, कपड़े में फंसा देंगे हल्का सा, ये देखिए। और पाइप के अंदर इस तरह से हम इन करते जाएंगे। पट्टी को इन कर देना है और लास्ट तक हमें दूसरे छोर से पट्टी को निकाल लेना है। तो वायर को खड़ा करते जाइए और पीछे से कपड़ा इन करते जाइए और इस तरह से देखिए ये आ गया है। मैं इसको निकाल लूँगी और लकड़ी को वापस निकाल दूँगी। तो इस तरह से कुछ ये हमारा कंप्लीट हो गया है। इसमें हैंडल चला गया है। मैं इसको थोड़ा करीब से दिखा देती हूँ कि कैसा ये लगेगा। बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है ये, जब आप उस, उसमें से ट्रांसपेरेंट में से आपका कलर कपड़े का दिखाई देता है तो। तो इसी तरह से दो मैंने हैंडल्स बना लिए हैं इस तरह के। अब आपको करना क्या है कि आपको बीचों बीच में एकदम से इसको नीचे से थोड़ा फोल्ड करिएगा। जितना ब्लू वाला पार्ट है उतना ब्लू वाले पार्ट में हमें इस पर सिलाइयाँ लगानी है। ये देखिए यहाँ पे सिलाइयाँ लगाएगा और इस तरह से हैंडल बन के रेडी होगा।
तो ये सिलाई इधर लगेगी और दूसरा वाला भी फिक्स करेंगे। और गाइज़ ये देखिए दोनों पीसेस को मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है और बहुत ही अच्छी और कमाल की हैंडल बन के तैयार हुई है और बहुत ही अच्छा बैग भी लग रहा है गाइस। अच्छा खासा इसमें क्वांटिटी में सामान आ जाएगा। और सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने पुरानी लगाई हुई हैं, मैंने पुराने कपड़े यूज़ किए हैं, पुरानी शर्ट का इस्तेमाल किया है, पुरानी जीन्स ली है मैंने, साथ ही साथ मेरे पास पुरानी पाइप थी उसका भी मैंने यूज़ किया है। तो सारी की सारी चीज़ें मैंने पुरानी लगाई हैं इसमें, आप देख सकते हो। तो गाइज़ अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है आपको तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर कर लीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड सोशल मीडिया पे। Thanks for watching, comment ज़रूर करिएगा। बाय।